हेलो गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में वल्लभी के मैत्रक वंश के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, ये भी एक गुप्तोत्तरकालीन ही पाठ है जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और इससे पहले भी हमने गुप्तोत्तर काल के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा था। तो देखिए, यदि आपने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और चैनल को लाइक और शेयर करें ताकि आपको अच्छे से अच्छे वीडियो और भी मिल सके और आप अपने फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी भेज सकें। ठीक है, बेल कन बेल आइकन दबाइएगा ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और नए नए वीडियोज आप प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं वल्लभी का मैत्रक वंश। 550 ईस्वी अर्थात ईसा की छठवीं शताब्दी के मध्य शक्तिशाली गुप्त साम्राज्य पूरी तरह से छिन्न भिन्न हो गया था। गुप्त साम्राज्य के पतन ने एक बार पुनः भारतीय राजनीति में विकेंद्रीकरण और विभाजन और विभाजन की प्रवृत्तियों को प्रोत्साहित किया। अनेक स्थानीय सामंतों एवं शासकों ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी और सत्ता की दौड़ में तेजी से आगे बढ़े। हर्ष के उदय के समय तक उत्तर तथा पश्चिमी भारत की राजनीतिक में निम्नलिखित शक्तियां विशेष रूप से सक्रिय थी। देखिएगा कौन कौन सी थी वो। बल्लभी के मैत्रक, पंजाब में हूण, मालवा का यशोधर्मन, मगध और मालवा के उत्तरगुप्त, कन्नौज के मौखरी। अब देखिएगा, पढ़ते हैं बल्लभी का मैत्रक वंश। वल्लभी के मैत्रक वंश की स्थापना भट्टारक नामक व्यक्ति ने की थी, जो गुप्तों के समय में एक सैनिक पदाधिकारी था। ईसा की पांचवी शताब्दी के अंत तक उसके उत्तराधिकारियों ने सौराष्ट्र अर्थात काठियावाड़ में अपना शक्तिशाली राज्य स्थापित कर लिया। इस वंश के प्रारंभिक नरेश गुप्त सम्राटों के सामंत थे। भारत में आकर उन्होंने ब्राह्मण तथा बौद्ध धर्मों को अपना लिया था। मैत्रक वंश के शासक। मैत्रक वंश के प्रारंभिक दो राजा थे, भट्टारक और भट्टारक का पुत्र धरसेन। अपने आप को सेनापति कहते थे। इतिहास में धरसेन के उत्तराधिकारियों को महाराज अथवा महासामंत कहा गया है। द्रोणसिंह इस वंश का तीसरा राजा द्रोणसिंह था। उसके बारे में कहा गया है कि वह अपने सार्वभौम शासक गुप्त शासक द्वारा महाराज के पद पर प्रतिष्ठित किया गया था। यह सार्वभौम शासक बुधगुप्त था। ध्रुवसेन प्रथम द्रोणसिंह के बाद उसका भाई ध्रुवसेन प्रथम महाराज बना। इन दोनों ने भूमि दान में दी थी। वह अपने को परम भट्टारक पादानुध्यात कहता है, जिससे स्पष्ट है कि ध्रुवसेन प्रथम के समय अर्थात 545 ईस्वी तक बल्लभी के मैत्रक सम्राट गुप्त वंश की अधीनता स्वीकार करते थे। ध्रुवसेन प्रथम के 16 दान पत्र प्राप्त हुए हैं। इसके बाद महाराज धरनपट्ट तथा फिर गुहसेन राजा हुए। गुहसेन के दान पत्रों में परम भट्टारक परम भट्टारक पादानुध्यात का प्रयोग नहीं हुआ है। इससे पता चलता है कि 550 ईस्वी के आसपास मैत्रक वंश गुप्त सम्राटों की अधीनता से मुक्त हो गया था। इसी समय गुप्तों का पतन भी हो गया। गुहसेन के बाद उसका पुत्र धरसेन द्वितीय, जो पाँच सौ इकहत्तर से 590 ईस्वी तक, तथा फिर धरसेन द्वितीय का पुत्र विक्रमादित्य प्रथम धर्मादित्य अर्थात 606 से 612 ईस्वी में मैत्रक वंश का राजा हुआ। शिलादित्य चीनी यात्री वेनसांग मोलापो, किसको कहता है मोलापो? मालवा को। मालवा के राजा शिलादित्य का उल्लेख करता है, जो एक बौद्ध था। इस प्रकार ऐसा स्पष्ट होता है कि इस समय तक मैत्रिकों का राज्य संपूर्ण गुजरात, कच्छ तथा पश्चिमी मालवा तक विस्तृत हो गया था तथा बल्लभी पश्चिमी भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य बन गया था। वेनसांग शिलादित्य के शासन की प्रशंसा करता है। उसके अनुसार वह एक योग्य तथा उदार शासक था। उसने एक बौद्ध मंदिर का निर्माण करवाया था। धरसेन तृतीय शिलादित्य प्रथम के बाद खरग्रह तथा फिर धरसेन तृतीय शासक हुए। उन्होंने 623 ईस्वी के लगभग तक राज्य किया था। इसके बाद ध्रुवसेन द्वितीय बालादित्य राजा हुआ। वह हर्ष का समकालीन था। उसके काल में वेनसांग भारत आया था। उसके अनुसार वह उतावले स्वभाव तथा संकुचित विचार का व्यक्ति था, लेकिन बौद्ध धर्म में उसका विश्वास था। वह महाराजा हर्ष का दामाद था। उसका नाम ध्रुवभट्ट भी मिलता है। उसने हर्ष के कन्नौज और प्रयाग के धार्मिक समारोह में भाग लिया था। ध्रुवसेन द्वितीय ने लगभग छह सौ उनतीस ईस्वी से छह सौ चालीस इकतालीस ईस्वी तक शासन किया था। अब आता है धरसेन चतुर्थ। ध्रुवसेन द्वितीय के बाद उसका पुत्र धरसेन चतुर्थ, जो 646 से 650 ईस्वी तक शासक बना। मैत्रक वंश का वह प्रथम शासक था जिसने परम भट्टारक, महाराजा धीराज, परमेश्वर, चक्रवर्ती जैसी सार्वभौम नरेश की उपाधियां धारण की थी। उसने गुर्जर प्रदेश अर्थात भड़ोच पर अधिकार कर लिया था। मैत्रक वंश का अंतिम ज्ञात शासक शिलादित्य सप्तम है, जो सात सौ छियासठ ईस्वी में शासन कर रहा था। इस प्रकार आठवीं शताब्दी के अंत तक बल्लभी का मैत्रक वंश स्वतंत्र रूप से शासन करता रहा। अंततः अरब आक्रमणकारियों ने मैत्रक वंश के राजा की हत्या कर वल्लभी को पूर्णतया नष्ट भ्रष्ट कर दिया था। मैत्रक वंशीय शासकों का धर्म। मैत्रक वंशी नरेश बौद्ध धर्म में आस्था रखते थे तथा उन्होंने बौद्ध विहारों को दान दिया। उनके शासनकाल में वल्लभी शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। यहाँ एक विश्वविद्यालय था जिसकी पश्चिमी भारत में वही प्रसिद्धि थी जो पूर्वी भारत में नालंदा विश्वविद्यालय की थी। सातवीं शताब्दी के चीनी यात्री इत्सिंग ने इस शिक्षा केंद्र की प्रशंसा की है। उसके अनुसार यहाँ 100 विहार थे जिनमें 6000 भिक्षु रहते थे। देश के विभिन्न भागों से विद्यार्थी यहाँ शिक्षा ग्रहण करने के लिए आते थे। यहाँ न्याय, विधि, अर्थशास्त्र, साहित्य, धर्म आदि विविध विषयों की शिक्षा दी जाती थी। सातवीं शताब्दी में यहाँ के प्रमुख आचार्य गुणमति और स्थिरमति थे। यहाँ पर्याप्त बौद्धिक स्वतंत्रता एवं धार्मिक सहिष्णुता थी। यहाँ के शिक्षित विद्यार्थी ऊंचे ऊंचे प्रशासनिक पदों पर नियुक्त किए जाते थे। इस विश्वविद्यालय का विनाश भी वल्लभी राज्य के साथ ही अरब आक्रमणकारियों द्वारा कर दिया गया। शिक्षा के विख्यात केंद्र होने के साथ ही साथ वल्लभी व्यापार एवं वाणिज्य का भी प्रमुख केंद्र था। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने वल्लभी के मैत्रक वंश के बारे में जानकारी प्राप्त की और एग्जाम की दृष्टि से वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो ध्यान से देखना और हमारे YouTube channel India old age पर आप बने रहें। और यदि आपको कोई भी गलती हमारे वीडियो में लगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम सुधार करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद।